हेलो एब्रिवन कैसे हो आप सब आ गई हूँ एक न्यू ब्लोग के साथ आप सब के सामने जैसा कि आप सब को पिछली वीडियो में बताया था कि अब आज निधी और छोटे मादव को लेकर हम घर आ रहे हैं तो बस वहीं पर सुबह मॉर्निंग में मैं होस्पिटल पहुचे और फिर हम दोपहर में जैसे 11 बजे हम अपने छोटे मादव को लेकर अपने घर आ गए हैं तो बस अभी होस्पिटल पहुचने वाले हैं हम ये अभी हम अपने घर के पास पहुँच गए हैं तो ये हैं हमारी एंट्री तो आप सब देखिएगा और देखते हैं इधी को हमारा सब का सर्प्राइज कैसा लगता है कमेंट्स करके जरूर बताईएगा कि आप सब को कैसा लगा बहुत जल्दी हम छोटे मादव को आप सब को दिखाएंगे अभी छटी वाला फंक्शन हो जाता है एक दिन के बाद फिर आगे हम आपको मिलवाते हैं अपने छोटे मादव से भी सिजेरियन हुआ है तो थोड़ा सा केर रखके भी चलना पड़ेगा क्योंकि ओटे होने के बाद वैसे ही शरीर भी थोड़ा सा रिलेक्स होना चाहिए ये रागव एंट्री के लिए रेडी है वेट कर रहा है कि कब मादव आए घर ये एंट्री है हमारे घर की अट्री है retrieve कि थेखिक हमारे धिसम्हें पीड़ा कर रया से कि अ हो तो निधी को बहुत अच्छा लगा सर्प्राइज यह अभी माधव के एंट्री रूम के अंदर तो सब को मतलब से प्रइज बहुत अच्छा लगा आप सब ही बतायेगा कमेंट्स में जरूर कि आप सबको हमारा सर्प्राइज कैसा लगा और अगर व्लोक्स आपको अच्छे लग रहे हैं तो प्लीज कमेंट करके बताईएगा हम आगे कंटिन्यू रखें व्लोक्स को क्योंकि बिल्कुल प्रोफेशनल नहीं हैं बट कोशिश कर रहे हैं हम ये हमारी ड्रोइंग रूम है शंकर भगवान जी की फोटो है हमारे बाबा दादी की फोटो है तो ये वापिस से एंट्री दिखाते हुए देख लीजी आप लोग और अपना प्यार ऐसे ही अपने इन व्लोक्स को देखते हुए देते रहे है चलिए करते हैं इस व्लोक को यहीं पर खतम मिलते हैं नेक्स्ट व्लोग में एक नई वीडियो के साथ थैंक्स फॉर वाचिंग ऐसे ही अपना साथ हमारे लिए बनाए रखें